नमस्कार, आपके तारे में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Praveen Mishra. किसी ने बहुत सुंदर कहा है, नजर को बदलो तो नज़ारे बदल जाते हैं, सोच को बदलो तो सितारे बदल जाते हैं। तो हमें अपनी सोच को पॉजिटिव करना है और पॉजिटिव सोच तरक्की पाने के लिए बहुत जरूरी है। चलिए आज जानते हैं क्या है आपके तारे का संदेश, आपके नाम बताएंगे आपकी राशि के अनुसार। साथ ही आज के उपाय में होगा आपके लिए एक बहुत काम का उपाय। तो जल्दी से शुरू करते हैं आपके तारे। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 30 अप्रैल 2023 दिन रविवार, वैशाख मास चल रहा है, शुक्ल पक्ष है, दसवीं तिथि रहेगी रात को आठ बजकर अट्ठाईस मिनट तक, फिर एकादशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। मघा नक्षत्र रहेगा तीन बजकर तीस मिनट तक, फिर पूर्व फागुनी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा सिंह राशि में गोचर कर रहे हैं। भगवान सूर्य मेष राशि में विराजमान है। आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा सुबह ग्यारह बजकर बावन मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। राहु काल का समय होगा शाम को पाँच बजकर सोलह मिनट से छह बजकर पचपन मिनट तक। जो भी महत्वपूर्ण काम करना है आप अभिजीत मुहूर्त में कर लीजिएगा और राहु काल अच्छा नहीं माना जाता है, इसलिए राहु काल में कोई भी जरूरी काम ना करें। दिशा शूल है पश्चिम दिशा, तो पश्चिम दिशा की ओर लंबी दूरी की यात्रा ना करें। आज हम आपको बताएंगे कि कौन सा ग्रह बली होने पर नौकरी मिलती है, यानी कुंडली में कौन सा ग्रह आपके स्ट्रांग हो तो आपको जॉब दिलाएगा। इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। देखिए, कुंडली जब हम देखते हैं तो उसमें यह देखते हैं कि दसवां घर आपका कितना बली है, क्योंकि कुंडली में जो दसवां घर होता है वही प्रोफेशन का, रोजगार का, अधिकार का, सम्मान का कारक माना जाता है। कुंडली में जो दूसरा घर है वो धन का कारक माना जाता है, परिवार का कारक माना जाता है, भाषा का कारक माना जाता है। तो दसवें घर से प्रोफेशन देखते हैं, सेकंड हाउस से यानी दूसरे घर से धन और परिवार की स्थिति देखते हैं। कुंडली में रोजगार के लिए दसवें घर और दूसरे घर दोनों को मिला करके देखा जाता है कि प्रोफेशन से कितना धन आप कमाने में कामयाब होंगे।
कोई नौकरी करेगा, कैसी नौकरी होगी, उसके लिए शनि की स्थिति भी देखी जाती है। शनि जिन लोगों की कुंडली में मजबूत होता है उनकी नौकरी बहुत अच्छी चलती है। सरकारी नौकरी अगर किसी को करनी है या जो लोग कर रहे हैं उनकी कुंडली में सूर्य का बलि होना बहुत जरूरी है। जब सूर्य बलि होता है तभी गवर्नमेंट जॉब मिलती है। नौकरी प्राप्ति के लिए कुंडली में और कौन-कौन सी स्थितियां अनुकूल होंगी ये हम आपको बताएंगे, लेकिन पहले जान लेते हैं मेष, वृष, मिथुन और कर्क राशि का राशिफल। मेष राशि, रिश्तों को लेकर मन में टेंशन रहेगी, किसी करीबी से अनबन हो सकती है। करियर से जुड़े फैसले सोच समझकर करना होगा। अपनी सेहत का ख्याल रखना होगा। शुभ रंग मरून। उपाय, भगवान सूर्य को अर्घ दें। वृष राशि, यात्रा से लाभ होगा। जीवन साथी से बातचीत करते समय क्रोध से बचें। मनोबल आपका ऊंचा रहेगा। आत्मसम्मान बढ़ेगा। शुभ रंग सुनहरा। उपाय, गायत्री मंत्र का जाप करें तो आपके लिए बहुत शुभ होगा। मिथुन राशि, किसी के भरोसे कोई भी काम ना छोड़ें। विदेश से संबंधित काम आपके बनेंगे। किसी बात को लेकर मन में टेंशन रहेगी। लोगों की बातें आपको बहुत ज्यादा अच्छी नहीं लगेंगी। शुभ रंग बादामी। उपाय, आज किसी गरीब को भोजन का दान करें। कर्क राशि, धन लाभ के लिए नए सिरे से कोशिश बढ़ानी होगी। परिवार से आपको सहयोग प्राप्त होगा। नेगेटिव विचार वाले लोगों से दूर रहें। अपनी सेहत का ख्याल रखें। शुभ रंग सफेद। उपाय, किसी गरीब को आटे का दान करें। आइए आप जानते हैं कुंडली में कौन सी स्थितियां अनुकूल हों तो नौकरी मिल जाती है। हर आदमी चाहता है उसे अच्छी जॉब मिले, तो कुंडली में कुछ स्थितियां अगर आपके फेवर में होंगी तो जॉब पाना आसान हो जाएगा। तो देखिए, कुंडली में जो प्रथम भाव है, जिसको पहला घर बोलते हैं, जिसे लग्न बोलते हैं, प्रथम भाव, दूसरा भाव, छठा भाव का संबंध अगर दसवें भाव से हो या प्रथम भाव, दूसरे भाव, छठे भाव के जो स्वामी हैं इनका संबंध दसवें घर से हो जाए तो जॉब मिल जाती है।
लग्न के स्वामी की, यानी जो प्रथम भाव है उसके स्वामी की दशा चल रही हो, महादशा चल रही हो या अंतरदशा चल रही हो तो भी नौकरी मिलने के योग बन जाते हैं। इसके साथ ही नवमेश की दशा या अंतरदशा चल रही हो तो भी नौकरी मिलने के योग बन जाते हैं। प्रथम भाव, दूसरा भाव, नवम भाव और दसम भाव में जो ग्रह बैठे हुए हैं उनकी दशा या अंतरदशा चल रही हो तो भी रोजगार प्राप्ति के योग बनते हैं। यानी देखिए कितनी सारी संभावनाएं होती हैं रोजगार मिलने की। दशमेश की दशा, दशा यानी जो दसवें घर का स्वामी है उसकी दशा या अंतरदशा में भी रोजगार प्राप्ति के प्रबल योग बनते हैं। तो ये बहुत सारी परिस्थितियां हैं कुंडली में, अगर इनमें से कोई भी परिस्थिति बनती है तो रोजगार यानी जॉब मिल सकती है। और थोड़ा विस्तार से चर्चा करेंगे कि आपको रोजगार पाने में यदि बाधा आ रही है तो आप क्या उपाय करें, ये भी बताएंगे। लेकिन पहले एक सवाल ले लेते हैं। यदि आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहां से हम आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। अभी जिनका सवाल ले रहे हैं उनका नाम है विश्वजीत। विश्वजीत बेहरा का सवाल है। विश्वजीत जी ध्यान से सुनिएगा। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 20 फरवरी सन 2002, बारह बजकर तिरपन मिनट, बालासोर उड़ीसा का जन्म है इनका। इनका सवाल है कि नौकरी कब मिलेगी। देखिए आज हम जॉब के बारे में बात ही कर रहे हैं कि कुंडली में कैसी परिस्थितियां हो तो नौकरी मिल जाती है, कौन सा ग्रह नौकरी दिलाने में मदद करता है, और इनका सवाल भी इसी से जुड़ा हुआ है। विश्वजीत जी आप ये प्रोग्राम ध्यान से सुनिएगा। आपकी कुंडली बन करके तैयार है, अभी आपकी कुंडली आपको दिखाएंगे। आपकी मिथुन लग्न की कुंडली है और वृष राशि है। आपका जन्म कृतिका नक्षत्र के तृतीय चरण में हुआ है। इस समय आपकी राहु की महादशा चल रही है जो मार्च 2021 से शुरू हुई है और ये मार्च 2039 तक, 2039 तक चलेगी। और राहु की महादशा में राहु की ही अंतर्दशा मार्च 2021 से दिसंबर 2023 तक चलेगी। आइए आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं।
देखिए, आपकी कुंडली में जहां ये 10 नंबर लिखा हुआ है, जहां ये 12 नंबर लिखा हुआ है, ये है 10वां घर। यहीं से हम प्रोफेशन देखते हैं और 10वें घर का स्वामी है बृहस्पति, दशमेश है ये। और बृहस्पति लग्न में जाकर के बैठा है 11 डिग्री का। और जो लग्न का स्वामी है, जहां ये 3 नंबर लिखा हुआ है, ये जाके बैठ गया है यहां अष्टम स्थान में 11 डिग्री का। आपकी कुंडली के हिसाब से दिसंबर 2023 से अप्रैल 2026 के बीच में जॉब प्राप्ति का बहुत अच्छा योग है। आप इस दौरान प्रयास करेंगे तो आपको जॉब मिल जाएगी। तो अभी से जिस तरह की जॉब चाहिए उसके लिए कोशिशें बढ़ा दीजिए, तो ये जब समय आएगा इसमें समय में आपको जॉब मिल जाएगी। उपाय क्या करना है, उपाय नोट करिए। पहला उपाय, प्रतिदिन भगवान विष्णु की आरती करें और बृहस्पतिवार के दिन भगवान विष्णु के मंदिर में पीले रंग की बेसन के जो लड्डू आते हैं वो ले लीजिए और तुलसी दल ले लीजिए, भगवान विष्णु के चरणों में अर्पित करें, भोग लगाएं और प्रसाद गरीबों को बांटें। ये उपाय करिए, भगवान विष्णु से प्रार्थना करिए कि आपकी मनोकामना पूरी हो, अच्छी जॉब आपको मिल जाए। भगवान विष्णु के आशीर्वाद से बहुत जल्दी आपकी इच्छा पूरी होगी। तो यदि आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहां से हम आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात अगली राशि सिंह राशि की। सिंह राशि वाले क्रोध पर नियंत्रण रखें, अपने खर्चों को कंट्रोल करें, किसी से पैसा उधार लेकर काम ना करें। कहीं दूर से शुभ समाचार आपको मिलेगा। शुभ रंग मरून। उपाय हनुमान चालीसा का पाठ करें। कन्या राशि, गलत फैसले नुकसान की ओर ले जा सकते हैं। हर काम सोच समझकर करना होगा। अपने मन की बात परिवार वालों से अवश्य शेयर करें। आलस्य की वजह से कोई भी काम ना छोड़ें। शुभ रंग केसरिया। उपाय किसी गरीब को फल का दान करें।
तुला राशि, परिवार वालों से मतभेद दूर होंगे। हर किसी पर भरोसा करने से बचें। आमदनी के साधन बढ़ेंगे। सेहत आपकी ठीक रहेगी। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। वृश्चिक राशि, मित्रों से मुलाकात होगी। किसी अहम विषय पर चर्चा होगी। जल्दबाजी में फैसला करने से बचें। अहंकार की वजह से नुकसान हो सकता है, सावधान रहें। शुभ रंग लाल। उपाय, किसी गरीब को गुड़ का दान करें। आइए अब जानते हैं कुंडली में कौन से ग्रह बली होने पर नौकरी मिल जाती है। देखिए, अगर आपकी कुंडली में शनि बली हो तो व्यक्ति को नौकरी प्राप्त हो जाती है, यानी जॉब प्राप्ति के लिए कुंडली में शनि का स्ट्रांग होना बहुत जरूरी है। जिन लोगों की कुंडली में मंगल बली होता है, ऐसे लोगों को पुलिस में, सेना में उच्च पद की प्राप्ति होती है। यदि कुंडली में बृहस्पति बली हो जाए तो ऐसे लोग बहुत अच्छे वक्ता बनते हैं, वकील बनते हैं, जज बनते हैं और धर्म गुरु भी बनते हैं। तो हर ग्रह के बली होने से अलग-अलग तरह का प्रोफेशन निकल कर आता है। जैसे यदि कुंडली में बुध ग्रह बली हो तो ऐसे लोग बहुत अच्छे बिजनेसमैन, बहुत अच्छे राइटर और बहुत अच्छे अकाउंटेंट बन सकते हैं। जिन लोगों की कुंडली में शुक्र ग्रह बली होता है, ऐसे लोग फिल्मी दुनिया में या सिंगिंग के क्षेत्र में अच्छा नाम कमाते हैं। अगर राहु प्रबल स्थिति में हो कुंडली में तो ऐसे लोग आयात का बिजनेस यानी इंपोर्ट का बिजनेस करने में बहुत सफल होते हैं। अगर केतु बली हो तो ऐसे लोग एक्सपोर्ट का बिजनेस करने में यानी निर्यात का बिजनेस करने में बहुत सफल होते हैं। आगे आपको बताएंगे धनु, मकर, कुंभ और मीन राशि का राशिफल। उसके पहले एक और सवाल ले लेते हैं। यदि आपके मन में भी कोई सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहां से हम आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। अभी जिनका सवाल ले रहे हैं उनका नाम है नीता सिंह। नीता सिंह जी ध्यान से सुनिएगा। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 18 नवंबर उन्नीस सुबह 10 बजे चंडीगढ़ का जन्म है। इनका सवाल है कि शादी कब होगी। नीता जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है। आइए पहले आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं। देखिए, आपकी धनु लग्न की कुंडली है और तुला राशि है। आपका जन्म विशाखा नक्षत्र के प्रथम चरण में हुआ है। इस समय आपकी शनि की महादशा चल रही है जो अक्टूबर 2013 से शुरू हुई है और ये अक्टूबर 2032 तक चलेगी। और शनि की महादशा में शुक्र की अंतर्दशा चल रही है जो अगस्त 2020 से अक्टूबर 2023 तक चलेगी। आइए आपकी कुंडली आपको दिखाएं। देखिए, आपकी कुंडली में जहां ये 9 नंबर लिखा हुआ है ये है धनु लग्न, और धनु लग्न का स्वामी बृहस्पति ये जाके बैठ गया है यहाँ थर्ड हाउस में 24 डिग्री का केतु के साथ। केतु दो, दो डिग्री का है, बृहस्पति 24 डिग्री का है। और मैरिज के लिए देखते हैं सातवां घर। सातवें घर का स्वामी है बुध, और ये बुध जाके बारहवें घर में बैठा है सूर्य और शुक्र के साथ। आपकी कुंडली के हिसाब से आपकी मैरिज का समय चल रहा है और अगर आप अच्छे से प्रयास करेंगे तो अभी से लेकर के अक्टूबर 2025 तक मैरिज का योग बना हुआ है। आप प्रयास तेज कर दीजिए और जिस तरह का जीवन साथी चाहिए उस तरह के अगर लड़के मिल रहे हैं तो आपको डिसीजन ले लेना चाहिए, क्योंकि समय चल रहा है। उपाय क्या करें जिससे आपकी अच्छी शादी हो? पहला उपाय, प्रतिदिन भगवान शिव को जल अर्पित करिए, फिर भोलेनाथ को बेलपत्र चढ़ाइए और शिव जी की आरती करिए। आरती करने के बाद प्रार्थना करें कि आपकी शादी में जो बाधाएं आ रही हैं वो दूर हों और अच्छी मैरिज हो जाए। पहला उपाय। दूसरा, बुधवार के दिन भगवान गणेश के मंदिर जाइए, भगवान गणेश को बेसन के लड्डुओं का प्रसाद चढ़ाइए और गणेश जी की आरती करके उनसे भी निवेदन करिए कि जो संकट आ रहे हैं वो सब दूर हों और अच्छा जीवन साथी मिले। ये दो उपाय करना शुरू करिए, बहुत जल्दी आपकी इच्छा पूरी होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात धनु राशि की। परिवार वालों से संबंध धनु राशि वालों के और मधुर होंगे। तरक्की के रास्ते आपके लिए बनेंगे। अपने हुनर का प्रयोग करके आप अच्छा लाभ कमाएंगे। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बढ़ेगी। शुभ रंग सुनहरा। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं।
मकर राशि, मित्रों की मदद से काम बनेंगे। पार्टनरशिप में काम करने से लाभ होगा। आपकी मेहनत का अच्छा फल मिलेगा। लंबी दूरी की यात्रा से बचें। शुभ रंग सफेद। उपाय, किसी गरीब को चावल का दान करें। कुंभ राशि, कुंभ राशि वालों की मन की चिंता दूर होगी। कर्ज चुकाने में मदद मिलेगी। परिवार से सहयोग प्राप्त होगा। लोगों से लड़ाई झगड़ा करने से बचें। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। मीन राशि, आने वाले समय के लिए योजना बनाने का दिन है। अपने काम पर ध्यान देना होगा। बातचीत करते समय क्रोध से बचें। सेहत का ख्याल रखें। शुभ रंग बादामी। उपाय, गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करें। अब वक्त है आज के उपाय का। यदि आप बहुत प्रयास कर रहे हैं और आपको नौकरी नहीं मिल रही है तो एक बार ये उपाय जरूर आजमाइए। क्या करना है आपको? प्रतिदिन नियम बना करके हनुमान चालीसा का पूरे मन से पाठ करें और 21 शनिवार तक लगातार दो बुजुर्गों को भोजन दान करें। बुजुर्ग गरीब हो, जरूरतमंद हो, इस बात का ध्यान रखिएगा। ये उपाय करना शुरू करिए, आप देखेंगे बहुत जल्दी आपकी इच्छा पूरी होगी, अच्छी जॉब आपको प्राप्त होगी। तो आज के लिए बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। आपके तारे आपका दिन बनाएंगे, जीवन में खुशियां लाएंगे। नमस्कार।